हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज के सेशन में हम जानेंगे दोस्तों, एक हमारा Numerical problem रहेगा जो कि KIRCHHOFFS CURRENT LAW से रिलेटेड रहेगा, ठीक है। अच्छा, इस टाइप के क्वेश्चंस आप लोगों ने कहीं ना कहीं जरूर देखा होगा दोस्तों, आप लोगों के एग्जाम में कई बार पूछे भी जाते हैं, ठीक है। आप किसी भी ब्रांच से, आप अगर Electrical Engineering से हैं भाई, तो इस सेशन को प्रॉपर वे में देखिएगा, आप लोगों को डेफिनेटली यह क्लास जो है समझ में आएगी, ठीक है। तो आज के सेशन में हम जानेंगे दोस्तों, ये जो हमारा एक सर्किट दिया हुआ है, इस सर्किट को किस तरीके से सॉल्व किया जाएगा ये आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ, ठीक है। किरचॉफ्स के करंट लॉ से रिलेटेड यह सर्किट रहेगा, ध्यान रखिएगा। इसमें पूछा क्या गया है, find the current flowing in each resistance, यानी हर एक रेजिस्टेंस में फ्लो होने वाली करंट को यहाँ पे पूछा गया है, ठीक है। तो आइएगा दोस्तों, इस टॉपिक को या इस सेशन को हम प्रॉपर वे में समझते हैं, आखिर इसमें हम करंट को कैसे कैलकुलेट कर पाएंगे, ठीक है। सबसे पहले सर हमें ये बताइए कि किरचॉफ का करंट लॉ होता क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज रहेगी ये। किरचॉफ का करंट लॉ जो कहता है दोस्तों, sum of incoming current equal to होता है सम ऑफ आउटगोइंग करंट, यानी आने वाली धाराओं का योग बराबर होता है जाने वाली धाराओं के योग के, ठीक है। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया है दोस्तों, यहाँ पे हमें करंट जो है दोस्तों पूछा गया है हर एक रेजिस्टेंस के थ्रू, यानी हर एक रेजिस्टेंस के थ्रू कितना करंट फ्लो होगा इसको कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो मैंने बताया था दोस्तों, सबसे पहले इसमें क्या कर लेंगे, आप लोगों को जहां जहां पे दो या दो से अधिक चीजें जुड़ी हुई दिखेंगी, यानी कनेक्ट हुई हुई दिखेंगी, वहां पे आपको नोड मान लेना है। भैया जी हम यहाँ पे नोड मान लेते हैं, एक नोड तो हमारा यहाँ पे हो जाएगा और एक नोड हमारा यहाँ पे हो गया, ठीक है। तो दो हमने नोड माना, और जितने नोड रहेंगे दोस्तों उतने ही हमारे इक्वेशन बनने वाले होंगे, ठीक है। तो बोलेंगे सर इधर से हमारी चार एम्पियर की करंट आ रही है, तो बोलेंगे जी हाँ भाई चार एम्पियर की करंट आ रही है। हमने कहा था दोस्तों आप लोग हर एक रेजिस्टेंस में फ्लो होने वाली करंट को अपने हिसाब से मान लेना है, ठीक है। तो सर हम यहाँ पे ऊपर या नीचे कहीं पे भी मान सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे मान लेता हूँ कि यह जो करंट फ्लो हो रही होगी यहाँ पे मैं नीचे मान लेता हूँ और इस करंट का मान नाम दे देता हूँ आई वन, ठीक है। अच्छा, इस रेजिस्टेंस में यानी चार ओम के रेजिस्टेंस में फ्लो होने वाली करंट जो होगी दोस्तों, मैं यहाँ पे मान लेता हूँ इसको आई टू, ठीक है। अच्छा, ये जो रेजिस्टेंस है दोस्तों दो ओम के रेजिस्टेंस में जाने वाली करंट को मैं I three मान लेता हूँ, इसकी भी डायरेक्शन मैं नीचे ही रख देता हूँ, ठीक है। आप लोगों के ऊपर है दोस्तों, डायरेक्शन चाहे ऊपर रखिए चाहे नीचे रखिए, कोई दिक्कत नहीं होगा आपके सोल्यूशन में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे करंट जो ऊपर आ रही है दोस्तों ये कितना है, बोलेंगे सर आठ एम्पियर की करंट आ रही है, ठीक है। मैंने आप लोगों को बताया दोस्तों कि जो नोड पे आने वाली धारा होती है और जो नोड पे जाने आने वाली धाराओं का योग कर लेते हैं, यानी सम ऑफ इनकमिंग करंट। तो इनकमिंग करंट कितना है दोस्त इस नोड पे, बोलेंगे सर चार है, ठीक है, चार है। और मैं बोलना चाहूंगा आउटगोइंग करंट कितना है भाई, तो बोलेंगे outgoing current sir I one और आई टू है। तो दो जो हमारे पास आउटगोइंग करंट है दोस्तों उनको हम सम ऑफ आउटगोइंग करंट कहते हैं, यानी I one plus I two हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों हम इसको इक्वेशन नंबर वन बना लेते हैं, ठीक है। अच्छा, अब हम यहाँ से कुछ चीजों को कैलकुलेट कर लेते हैं। जैसे मैं कहना चाहूँ दोस्तों, यहाँ पे अगर मैं आप लोगों को बताना चाहूँ V equal to आप लोगों ने पढ़ा है ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग V बराबर I इंटू आर होता है, ठीक है, जी हाँ सर।
अब दोस्तों अगर हमें I बराबर यहाँ पे हमें I को कैलकुलेट करना है, करंट को कैलकुलेट करना है, तो करंट इक्वल टू हम लिख सकते हैं V अपान आर, यानी पूरा इक्वेशन जो होगा दोस्तों हमारा अब V अपान आर के रूप में लिखना होगा, ठीक है। तो आइएगा I1 को हम V अपान आर के रूप में कैसे लिखेंगे दोस्तों, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले मैं पूछना चाहूंगा करंट की डायरेक्शन कहां से कहां है। बोलेंगे सर करंट जो है दोस्तों इस वोल्टेज सोर्स यानी V1 voltage source से हमारा इस रेफरेंस वोल्टेज यानी रेफरेंस वोल्टेज को हम zero reference, reference voltage basically बोला जाता है, जीरो वोल्ट होता है, ठीक है। रेफरेंस हम कितना लेते हैं, जीरो लेते हैं, यानी कहने की बात यह है V voltage से हमारा रेफरेंस वोल्टेज जीरो तक जा रहा है, ठीक है। तो दोस्तों ये वोल्टेज सोर्स से हमारा करंट निकला होगा, यानी यहीं से हमारा करंट निकला होगा। तो बोलेंगे जी हाँ सर। तो I1 के जगह पे हम कितना लिख सकते हैं दोस्तों, यही I1 की वैल्यू मैं लिखना चाहता हूँ, V1 अपान कितना हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि दोस्तों यहाँ जीरो माइनस के जीरो करोगे कोई मतलब नहीं है, यानी V अपान के कितना लेंगे, इनके बीच का रेजिस्टेंस, क्योंकि V अपान आर में, तो बोलेंगे सर इनके बीच का रेजिस्टेंस जो है दो है, ठीक है, प्लस करिएगा दोस्त। अब दोस्तों I2 की मैं बात करना चाह रहा हूं, तो I2 कहां से कहां तक जा रहा है, बोलेंगे सर इस V1 source से इस V2 source तक जा रहा है, ठीक है। तो V1 minus के V2 कर देंगे, ठीक है, V1 minus के V2 कर देंगे और बटे इनके बीच का रेजिस्टेंस कितना है, बोलेंगे सर चार ओम का है रेजिस्टेंस, ठीक है। अब बराबर कितना है दोस्तों, चार है, तो चार मैं इसको लिख देता हूं। अगर किसी को भी एक छोटा सा भी प्रॉब्लम होगा तो कमेंट बॉक्स में आप लोग लिखिएगा, हम हम हंड्रेड परसेंट आपके आंसर जरूर देंगे। सभी को गुड मॉर्निंग मेरे भाई। आइएगा दूसरी बात करना चाहें दोस्तों, अब हम इस इक्वेशन को सॉल्व करना चाहेंगे तो यहाँ पे लिखिएगा, अगर मैं दोस्तों यहाँ ऊपर में दो गुणा कर दूं, नीचे भी दो का गुणा कर दूं, कोई दिक्कत होगा क्या, बोलेंगे नहीं सर। तो ये क्यों कर रहे हैं, बेसिकली हम इस जैसे भिन्न आप लोग जानते हैं दोस्तों, अगर हमारा जो हर है दोस्तों, हर को बराबर कर लेते हैं तो क्वेश्चन को सॉल्व करने में हमें आ, आसानी हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे हम कर लेते हैं टू we one अपान के कितना हो जाएगा दोस्तों, चार हो जाएगा। अच्छा ये चार क्यों हुआ, बोला हमने कि ऊपर भी दो से गुणा किया, नीचे भी दो से गुणा किया, यानी दो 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 इंटू दो कर लोगे दोस्तों तो कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। इस बात को ध्यान रखना। प्लस के करेंगे दोस्तों we one minus के we to हो जाएगा और बटे में कितना हो जाएगा दोस्तों, चार हो जाएगा और बराबर कितना, चार। अब ये क्वेश्चन आप लोगों को सॉल्व कर सकते हो, तो टू we one यहाँ पे लिख लीजिएगा एकदम अच्छे से, V one two V one plus के we one minus के we to लिख देंगे और बटे में क्या कर देंगे, अच्छा हर बराबर होता था तो हम लोग बचपन में ऐसे ही करते थे, बटे में चार बराबर कितना, चार। अब दोस्तों यहाँ पे सिंपल से वे में आप लोग करना क्या है, दो two V one plus V one है तो कितना हो जाएगा, तो बोलेंगे सर थ्री we one हो जाएगा। अच्छा यहाँ पे माइनस के we to है तो यहाँ पे माइनस के we to लिख देंगे। अच्छा इस चार का गुणा यहाँ पे कर दोगे दोस्तों तो कितना हो जाएगा, बोलेंगे सर सोलह हो जाएगा। अब दोस्त इसको मैं बना लेता हूँ इक्वेशन नंबर टू। किसी भी स्टूडेंट को कोई भी दिक्कत होगा तो हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से समझा सकता है कि सर हमें यहाँ पे डाउट हो रहा है, एक बार फिर से बता दीजिए, और डेफिनेटली यह सेशन जैसे ही कंप्लीट होगा मैं आपका डाउट भी ले लूंगा, ठीक है। चलिएगा तो दोस्तों एक चीज ध्यान रखिएगा, अब मैं दूसरे इक्वेशन की तरफ चलना चाहूंगा। दूसरा इक्वेशन क्या बनने वाला है ध्यान से देखिएगा।
यहाँ पे आप बात करना चाहेंगे, इस नोड पे बात करना चाहेंगे, यहाँ पे आने वाली धारा कौन है दोस्तों, बोलेंगे सर आई टू है। आने वाली धाराओं का योग करना है आप लोगों को, तो बोलेंगे सर आने वाली धाराएं जो है यहाँ पे हमारे पास है, आने वाली धारा इस नोड पे कौन है, आई टू है और आठ एम्पियर है, ठीक है। तो मैं आई टू प्लस के आठ एम्पियर और जाने वाली धाराओं का योग में, यानी जाने वाली धारा कौन सी है, बोलेंगे सर केवल और केवल आई थ्री है, ठीक है। ये हमारा हो जाएगा इक्वेशन नंबर, मैं इसको तीन बना लेता हूँ, ठीक है, चलेगा। तो सर इसको थोड़ा सा मैं बता दूं, सिस्टमेटिक ढंग से लिख देता हूं, यानी आई टू माइनस के I three बराबर के कितना हो जाएगा, बराबर के इस साइड आएगा दोस्तों, पॉजिटिव वैल्यू है तो नेगेटिव हो जाएगा, नेगेटिव वैल्यू रहेगी तो पॉजिटिव हो जाएगी। बेसिकली अभी हमारा पॉजिटिव है तो बराबर किस साइड आएगा दोस्तों, तो ये भी नेगेटिव हो जाएगा, माइनस के एट हो जाएगा, ठीक है। इसको हम क्या बना लेते हैं, इसको इक्वेशन नहीं बनाना है, तो अभी हमने क्या किया है, वही सेम टू सेम इक्वेशन को हमने क्या किया, थोड़ा सा सिस्टमेटिक ढंग से लिखा है। अब सर हम यहाँ पे I2 की भी वैल्यू रखेंगे, हाँ भाई I2 की वैल्यू कैसे रखोगे, तो सिंपल से मैं समझिएगा, I2 हमारा कहाँ से कहाँ तक जा रहा है, तो बोलेंगे सर V1 voltage source से V2 voltage source के लिए, ठीक है। तो मैं लिखूंगा दोस्तों V1 minus के V2 और बटे में कितना लिखूंगा दोस्तों, तो बोलेंगे सर इनके बीच का रेजिस्टेंस जो है, बोलेंगे सर चार ओम का है, ठीक है, चार लिख देंगे, माइनस लगाइएगा साइन। अब दोस्तों जो हमारा I3 current है कहाँ से कहाँ है, बोलेंगे सर V2 source से जीरो वोल्टेज यानी जीरो रेफरेंस तक, यानी यहाँ पे माइनस के जीरो लिखेंगे, कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा हमारे सर्किट पे, यानी हम यहाँ पे इनके बीच का रेजिस्टेंस अब लिख देंगे और बराबर कर देंगे दोस्तों माइनस के आठ, ठीक है। सर यहाँ पे भी हम दो से गुणा करके यहाँ पे हम हर को बराबर कर सकते हैं, डेफिनेटली कर सकते हैं मेरे भाई। तो यहाँ पे लिखेंगे we one minus के we to और बटे में चार, और ये माइनस के कितना हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे मैं लिखूंगा टू we to और बटे के चार बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों, माइनस के आठ हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब हमारा क्या हुआ दोस्तों, हर हर बराबर हो गया, ठीक है, यानी डिनोमिनेटर हमारा सेम हो गया है। तब हम क्या करते हैं दोस्तों, we one minus के we to, अच्छा यहाँ पे माइनस, यहाँ पे माइनस के टू we to और बटे में क्या कर देंगे दोस्तों, चार कर देंगे और बराबर कितना है, माइनस के आठ है, ठीक। अब दोस्तों यहाँ पे ध्यान रखिएगा minus two, minus V two और माइनस we to minus के टू we to जोड़ देंगे दोस्तों कितना हो जाएगा, तो बोलेंगे सर यहाँ माइनस के थ्री we to हो जाएगा और बटे में कितना हो जाएगा दोस्तों, चार बराबर कितना, माइनस के आठ। अच्छा इसका गुणा कर देंगे कितना हो जाएगा, तो बोलेंगे सर we one minus के थ्री we to और बराबर के कितना हो जाएगा दोस्तों, माइनस के बत्तीस हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों इसको हम इक्वेशन नंबर फोर बना सकते हैं। अब दोस्तों हमारे पास दो इक्वेशन पता चल गए हैं, पहला इक्वेशन तो ये है, दूसरा इक्वेशन ये है, ठीक है। इन दोनों इक्वेशन को जैसे आप लोगों ने हाई स्कूल इंटर में पढ़ा है, ठीक है, वैसे ही सिंपल समय दो एक घात समीकरण या फिर आप लोग कोई रेखीय समीकरण पढ़ा होगा दोस्तों, तो रेखीय समीकरण को जिस तरीके से हल किया जाता है सिमिलरली आप लोगों को इसको सॉल्व कर देना है। आइएगा दोस्तों, हम कोई समीकरण जैसे रहता था हमारे बचपन में, हम कैसे सॉल्व करते थे उसको ध्यानपूर्वक देखते हैं, ठीक है। तो हमारा रहेगा दोस्तों यहाँ पे थ्री we one minus के we to बराबर कितना है दोस्तों, सोलह है। ये पहला इक्वेशन हो गया। दूसरा इक्वेशन है दोस्तों we, we one कितना है, बोलेंगे सर we one है, we one minus के थ्री we to बराबर कितना है दोस्तों, माइनस के बत्तीस है, ठीक है। अब दोस्तों ये हमारा इस इक्वेशन में मैं चाहूंगा कि इसको कंप्लीटली हल करने के लिए हम क्या करते हैं दोस्तों, सिंपल से मैं इस इक्वेशन में मैं क्या करूंगा, दो से गुणा कर दूंगा, ठीक है। कितने से गुणा करना है हमें, तो दो से यहाँ पे हम गुणा कर देते हैं, ठीक है। दो से गुणा कर दीजिए सर, कोई कलर अच्छा ले लेते हैं भाई, आइएगा। तो दो से इस इक्वेशन में हम गुणा करेंगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा, तो सॉरी दो से नहीं भैया तीन से करना है हमें, ठीक है। गुणा किससे करना है, तीन से करेंगे तभी ना यहाँ पे तीन होगा, तभी हमारा तीन और तीन कटेगा, ठीक है। तीन ले लीजिएगा, तीन से गुणा करिएगा तो ये तीन त्रिकम नौ, नाइन वी वन हो जाएगा, माइनस के कितना हो जाएगा दोस्त, बोलेंगे थ्री वी टू हो जाएगा और बराबर कितना हो जाएगा, सोलह तीन अड़तालीस हो जाएगा, ठीक है, फोर्टी एट हो जाएगा। अब कंप्लीटली इसको भी सिंपल समय में लिख दीजिएगा, वी वन माइनस के थ्री वी टू और बराबर के माइनस के बत्तीस। दोस्तों अब यहाँ पे साइन चेंज करके आप लोग तुरंत इसका आंसर कर सकते हो। यहाँ पे माइनस हो जाएगा सर, यहाँ माइनस है तो यहाँ पे प्लस हो जाएगा सर, यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे प्लस हो जाएगा, ए और ए कट जाएगा दोस्तों, ठीक है। अब देखिएगा नाइन वी वन में से एक वी वन घटा दोगे तो यहाँ पे एट वी वन आ जाएगा और बराबर दोस्तों इन दोनों को जोड़ देना है, ठीक है, तो जीरो हो जाएगा और चार तीन सात और एक हासिल आठ हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे हमारा पॉजिटिव में रहेगा, ठीक है। आठ दहा में अस्सी यानी वी वन की वैल्यू जो है मेरे भाई कितना आ गया, टेन वोल्ट आ गया। इस बात को ध्यान रखिएगा, अभी हमारे पास V1 की वैल्यू आ चुकी है। अगर मैं बात करना चाहूँ दोस्तों इसी तरीके से हम क्या V2 की वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं? जी हाँ भाई, सिंपल से में आप लोगों को I1 और I2 की वैल्यू को कैलकुलेट करना है तो कैसे कैलकुलेट होगा, ठीक है। तो इन चीजों को आप लोगों को ध्यान में रख के चलना होगा। अब मैं बात करना चाहूँ दोस्तों, अब हम यहाँ पे कैलकुलेट करना चाहेंगे V1, सॉरी करंट को कैलकुलेट करना चाहते हैं, ठीक है। तो करंट को हम कैसे कैलकुलेट कर पाएंगे, तो यहाँ पे लिखेगा I1 का करंट I1 हम यहाँ पे माने थे दोस्तों, ठीक है। तो I1 करंट मेरा यहाँ था और ये चार एम्पियर के आ रहे थे, यहाँ पे मेरा I2 करंट था और मेरा यहाँ पे I3 करंट था, ठीक है। बोलेंगे जी हाँ सर आ था। अब दोस्तों हम अगर V1 equal I one equal to लिखा था तो क्या लिखा था, V1 अपान के दो एम्पियर, ठीक है। V1 अपान टू लिखा था कि नहीं लिखा था, बोलेंगे जी हाँ सर। अब दोस्तों ये जो V1 की वैल्यू है कितनी है, बोलेंगे सर टेन एम्पियर, टेन वोल्ट आई है, और बट्टे में कितना कर देंगे, दो कर देंगे, आ जाएगा कितना पांच, ठीक है। कटने पे कितना आया दोस्तों पांच, ये पांच जो होगा एम्पियर में आएगा, ठीक है। अभी हमारे पास I1 की वैल्यू कैलकुलेट हो गई है। अब दोस्तों मैं बात करना चाहूंगा I2, I2 जो है दोस्तों किसमें जा रही है, बोलेंगे सर ये चार ओम के रेजिस्टेंस में जाने वाली धारा है। तो चार ओम के लिए कहां से कहां तक वोल्टेज है दोस्तों, तो बोलेंगे सर यहाँ पे हमारा वोल्टेज जो रहेगा V1 से V2 तक रहेगा, ठीक है। तो और यहाँ इनके बीच का रेजिस्टेंस कितना है, बोलेंगे सर चार ओम है, ठीक है। तो V1 कितना है, बोलेंगे सर दस है, और V2 कितना है दोस्तों, माइनस का लगाएंगे, V2 कितना है चौदह है, तो घटा देंगे दोस्तों बटे में चार है तो कितना आ जाएगा, माइनस के एक आ जाएगा, ठीक है। तो माइनस के एक एम्पियर हमारा कट के आ जाएगा, ठीक है। अगर माइनस चौदह में से दस घटा दोगे तो माइनस चार और चार से चार कट जाएगा दोस्तों, तो कितना आ जाएगा, माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। वहीं हम बात करना चाहेंगे I three की वैल्यू को, तो I three की वैल्यू जो होगी दोस्तों कितना है, तो बोलेंगे we to अपान के कितना है दोस्तों, we to अपान के फोर है, टू है, ठीक है। तो we to की वैल्यू कितनी है, चौदह आई है, ठीक है, चौदह आई है और बट्टे में दो कर देंगे दोस्तों आ जाएगा कितना, सात, ठीक है। कटने पे कितना आया, सात एम्पियर हमारी करंट की वैल्यू आ गई है। अच्छा सर हमें कैसे पता चलेगा कि जो सारा आंसर आया हुआ है करेक्ट है या नहीं है, तो इसकी इसकी जो गणना है दोस्तों हम कैसे कर पाते हैं, तो बोलेंगे सर यहाँ पे देखिएगा आपने बताया सर आने वाली धारा कितनी है, बोलेंगे चार, जाने वाली धारा कितनी है, बोलेंगे I one plus I two है। दोस्तों अगर ये इस इक्वेशन में हमारा आ जाता है वैल्यू सही सही, कभी कभी क्या होता है कुछ गड़बड़ियां होने पे भी आ जाता है, ठीक है, लेकिन क्या होना चाहिए, अगर कहीं पे भी आप लोग जीरो परसेंट एरर के साथ आपने क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया है तो डेफिनेटली आपका आंसर सही रहेगा, ठीक है। अब देखिएगा दोस्तों यहाँ पे हमारा जो ऑप्शन रहेंगे ऑप्शन से भी मैच करा लोगे तो डेफिनेटली आपका आंसर सही ही आएगा। चार है दोस्तों, यहाँ पे I one की वैल्यू कितनी है, बोलेंगे फाइव एम्पियर है, ठीक है, और यहाँ पे देखिए आई टू की वैल्यू कितनी है, बोलेंगे माइनस के वन है, ठीक है, तो यहाँ पे रख दीजिएगा, तो चार घटा देंगे दोस्तों तो कितना जाएगा, चार ही आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपका जो है यह क्वेश्चन का जो आंसर रहेगा दोस्तों सही रहेगा। और इसको अभी क्या कर लेना है, हमें पता चल गया कि हमारा जो आंसर है करेक्ट है, तो मैं इसको इरेज कर देता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोगों को KCL के जो है क्वेश्चंस को इस तरीके से आप लोगों को सॉल्व करना है। और मैं चाहूंगा दोस्तों हर एक टॉपिक को आप लोग ऐसे ही देखते चलेंगे ताकि आपका नेटवर्क जो है स्ट्रांग हो जाए, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट नेटवर्क से डरते हैं, अब आप लोगों को नेटवर्क से किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। कहीं पे भी डाउट होगा आप हमसे कमेंट बॉक्स के माध्यम से समझा सकते हैं या बता सकते हैं कि सर हमें यहाँ पे प्रॉब्लम हो रही है, डेफिनेटली उस पॉइंट को मैं एक बार फिर से मेंशन कर लूंगा, ठीक है दोस्त। तो चलिएगा आज के लिए इतने रखते हैं, बाकी हम आप लोगों से बात करेंगे नेक्स्ट अपने नेटवर्क के क्वेश्चन में, ठीक है। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं भाई तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय मां सरस्वती।